उन्नीस सौ पैंतीस में आज ही के दिन Germany में न्यूरेमबर्ग कानून बनाया गया। इस कानून के तहत जर्मन यहूदियों को जर्मन नागरिकता से वंचित कर दिया गया। उल्टे स्वस्तिक को नाज़ी Germany का आधिकारिक प्रतीक घोषित कर दिया गया। Germany की नाज़ी तानाशाही में यह महत्वपूर्ण पड़ाव था, जिसका अंत बड़े पैमाने पर यहूदी नरसंहार और द्वितीय विश्व युद्ध के रूप में सामने आया। इस युद्ध में साठ लाख से ज्यादा लोग मारे गए थे। उन्नीस सौ तैंतीस में हिटलर के सत्ता में आने के बाद नाज़ीवाद Germany की सरकारी विचारधारा बन गया और यहूदियों को बुरे हालातों का सामना करना पड़ा। आज ही के दिन उन्नीस सौ चालीस में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन की वायुसेना ने जर्मन वायुसेना को शिकस्त दी थी। इस हमले के दौरान ब्रितानी वायुसेना ने दावा किया कि उसने जर्मन वायुसेना के एक सौ छिहत्तर जहाज मार गिराए हैं। साथ ही ब्रितानी वायुसेना ने यह भी कहा कि हमारे केवल पच्चीस जंगी जहाज और तेरह पायलट इस लड़ाई में गए थे। बाद के दिनों में यह साफ हुआ कि इस लड़ाई के दौरान Germany और ब्रिटेन दोनों ने ही बढ़ा चढ़ाकर अपने दावे पेश किए हैं। पंद्रह सितंबर को ब्रिटेन ने Germany के साठ लड़ाकू जहाज गिराए थे। ब्रिटेन के हाथों हुए नुकसान की वजह से Germany ने ब्रिटेन में अपनी जमीनी सेनाओं को भेजने का इरादा छोड़ दिया था। कई दिनों तक चले इस युद्ध में ब्रिटेन ने Germany के दो हज़ार छह सौ अट्ठानवे हवाई जहाज़ों को मार गिराने का दावा किया, लेकिन यह संख्या एक हज़ार दो सौ चौरानवे थी। वहीं Germany ने तीन हज़ार अट्ठावन ब्रितानी जहाज गिराने का दावा किया था, जिनकी संख्या केवल सात सौ अट्ठासी ही थी। उन्नीस सौ उनसठ में आज ही के दिन भारत की राष्ट्रीय प्रसारण सेवा Dordarshan की शुरुआत हुई थी। Dordarshan का अंग्रेजी शब्द टेलीविजन लैटिन और यूनानी शब्दों से बनाया गया है, जिसका अर्थ होता है दूरदृष्टि। Dordarshan के नियमित दैनिक प्रसारण की शुरुआत उन्नीस सौ पैंसठ में ऑल इंडिया रेडियो के एक अंग के रूप में हुई थी। उन्नीस सौ बहत्तर में यह सेवा मुंबई और अमृतसर तक फैल गई और उन्नीस सौ पचहत्तर तक सात और शहरों में यह सेवा शुरू हो गई। उन्नीस सौ बयासी में रंगीन Dordarshan का जन जन से परिचय हुआ था। Dordarshan के राष्ट्रीय नेटवर्क में चौंसठ केंद्र, चौबीस क्षेत्रीय समाचार एकक, एक सौ छब्बीस Dordarshan रखरखाव केंद्र, दो सौ दो उच्च शक्ति ट्रांसमीटर, आठ सौ अट्ठाईस लो पावर ट्रांसमीटर, तीन सौ इक्यावन अल्प शक्ति ट्रांसमीटर, अठारह ट्रांसपोंडर, तीस चैनल और डी टी एच सेवा शामिल है। Dordarshan प्रसार भारती के अंतर्गत चलाया जाता है।
आज ही के दिन दो हज़ार आठ में America के सबसे बड़े बैंकों में से एक लीमैन ब्रदर्स ने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया। अमेरिकी इतिहास में किसी कंपनी के दिवालिया होने की यह सबसे बड़ी घटना थी। लीमैन के दिवालिया होने की वजह वैश्विक मंदी थी। लीमैन, जो कि गोल्डमैन सैक्स, मॉर्गन स्टैनली और मेरिल लिंच के बाद चौथा सबसे बड़ा बैंक था, लेकिन ग्राहकों के अचानक पलायन और जबरदस्त घाटे की वजह से बंद हो गया। दिवालिया होने के बाद कई वर्षों तक व्यापक जांच चलती रही। जांच में जांचकर्ताओं ने पाया कि इस बैंक के कर्मचारियों ने बैंक की वित्तीय हालत को अच्छा बताने के लिए बड़े पैमाने पर अपने खातों में हेरफेर की थी। समय के साथ कई दूसरे बैंकों ने लीमैन ब्रदर्स के व्यवसाय के अलग अलग टुकड़े खरीद लिए थे। और आज ही का दिन पंद्रह सितंबर भारत में अभियंता दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत सरकार की ओर से उन्नीस सौ अड़सठ में डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की जन्मतिथि को अभियंता दिवस घोषित किया गया था। अठारह सौ इकसठ में डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया का जन्म हुआ था। मोक्षगुंडम जब केवल बत्तीस वर्ष के थे तब इन्होंने सिंधु नदी से सुक्कुर कस्बे को पानी की आपूर्ति का प्लान तैयार किया, जो सभी इंजीनियरों को पसंद आया। सरकार ने सिंचाई व्यवस्था को दुरुस्त करने के उपायों को ढूंढने के लिए समिति बनाई। इसके लिए विश्वेश्वरैया ने एक नए ब्लॉक सिस्टम का इजाद किया। इन्होंने स्टील के दरवाजे बनाए जो कि बांध से पानी के बहाव को रोकने में मदद करता था। इनके इस सिस्टम की प्रशंसा ब्रिटिश अधिकारियों ने भी की थी। आज यह प्रणाली पूरे विश्व में प्रयोग में लाई जा रही है। विश्वेश्वरैया ने मूसा और ईसा नामक दो नदियों के पानी को बांधने के लिए भी प्लान तैयार किए। इसके बाद इन्हें मैसूर का चीफ इंजीनियर नियुक्त किया गया। भद्रावती इस्पात योजना और बेंगलुरु में हिंदुस्तान हवाई जहाज संयंत्र की स्थापना करने में भी इनका योगदान अहम है। इनकी उपलब्धियों और योगदान की वजह से इन्हें कर्नाटक का भगीरथ भी कहा जाता है। मोक्षगुंडम को उन्नीस सौ पचपन में Bharat Ratan सम्मान से नवाजा गया था।